आज का चमत्कार सुनने से पहले आइए सुने श्री अम्मा भगवान का सूत्र। जब ईश्वर आपको स्वस्थ करना चाहते हैं तो वो प्रेम को दवा के तौर पर इस्तेमाल करते हैं। और अब आज का पहला चमत्कार। मैं मेहदीपट्टम, हैदराबाद, भारत से वी ईश्वरी हूँ। श्री अम्मा भगवान ने मुझे अनेकों चमत्कारों का आशीर्वाद दिया है। 2010 जून में मैं उच्च रक्तचाप से पीड़ित थी। अस्पताल में गलत दवा के कारण मुझे लकवा मार गया। मेरी इस नई हालत के इलाज का खर्च करीब चार लाख रुपए था। मेरे जीवन रहने की संभावना पर प्रश्न चिन्ह लग गया। मेरे पति को श्री अम्मा भगवान में दृढ़ आस्था थी। वह केवल आशा भरे शब्द ही बोलते थे। कुछ अन्य भक्तों के साथ मिलकर वो मुझे प्रतिदिन दीक्षा देते थे। 2010 में उन्होंने सत्यलोक में सहस्त्रनाम हवन में भाग लिया और पूरे दिल से मेरे ठीक होने के लिए प्रार्थना की। दिव्य अनुग्रह से हमें एक आयुर्वेदिक इलाज के बारे में पता चला और मैं तीन महीने में पूर्ण रूप से स्वस्थ हो गई। श्री अम्मा भगवान को मुझे एक प्रकार से एक नए जीवन का आशीर्वाद देने के लिए असीम आभार। और अब आज का दूसरा चमत्कार। मदीनागुड़ा, हैदराबाद, भारत से मैं आर रमा देवी हूँ। मेरा श्री अम्मा भगवान की आराधना करना मेरे परिवारजन और ख़ास तौर पर मेरे ससुर को नापसंद था। मैं इस निष्कर्ष पर पहुँची कि ये सब मसले इसलिए हैं क्योंकि हम संयुक्त परिवार में रहते हैं। यदि हम अलग-अलग रहें तो हमारे रिश्ते बेहतर होंगे। श्री अम्मा भगवान के दर्शन के दौरान मैंने अलग होने की प्रार्थना की, क्योंकि तभी हम सब खुश से रह सकेंगे। जब मैं घर वापस पहुँची तो बहुत हैरान हुई, क्योंकि मेरे ससुर में कमाल का बदलाव था। उनका बर्ताव मेरी ओर बहुत स्नेहमय था। हम लोग किराए के घर से अपने घर में आ गए, जो कि अधिक आरामदायक था। हमारे परिवारजन के आपसी रिश्तों को ठीक करने के लिए कोटि कोटि धन्यवाद श्री भगवान।